Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे अपने चैनल vibha's life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। अभी सुबह का बज रहा है नौ, नौ से ज़्यादा हो गया है। तो आज हम अभी मेरा घर का सारा काम हो गया और नहा लिए हैं। आज अभी खाना नहीं बना है, आज से नाइट है तो खाना अभी इतना सुबह नहीं बना है। आज अभी पहला नाइट है, नाइट में जाएंगे, कल से सुबह <laughs> खाना बन जाएगा, लेकिन आज लेट से बना रहे हैं। तो अभी अब चल रहे हैं अभी हम खाना बनाने। और आज देखिए रेणुकूट का मौसम, रेणुकूट का मौसम अभी सही चल रहा है, धूप छाँव धूप छाँव लगे हैं, तो अभी छाँव हो गया है, कभी धूप भी निकल जा रहे हैं, कभी छाया है, तो ऐसे ही लगा है। तो फ्रेंड्स अभी चलिए चलते हैं किचन में खाना बनाने। आ, अभी एक लोग बाहर गए हैं, आएंगे तो उनको खाना चाहिए, तो बस लेट नहीं करते हैं, चलते हैं किचन में। तो फ्रेंड्स देखिए आज बनाएंगे हम ये mungfli ki sabji, मूंगफली का nimona। बहुत ही बढ़िया। ये जो अभी नया मूंगफली आ रहा है ना, वो कच्चा वाला, उसको लेके छील लिए हैं। इसका nimona बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए अभी इसका nimona बनाने के लिए इसको पीस लेंगे, ये मिक्सी जार में इसको पीसेंगे। और ये रहा इसमें का मसाला। तो ये हम दो हरी मिर्च है जो कि लाल हो गया है, इसको ले लिए हैं। और ये लहसुन है, इसमें धनिया है और गरम मसाला है। गरम मसाले में लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी और जीरा और यही सब है, जावित्री, ये थोड़ा सा यही सब है। तो इस ये तो सिलबट्टे पे पीसेंगे, मसाले को सिलबट्टे पे पीसेंगे, लेकिन इस मूंगफली को मिक्सर में पीसेंगे क्योंकि मूंगफली <laughs> सिलबट्टे पे बहुत फिसलेगा, क्योंकि ये ऑयली होता है, जितना पीसेंगे नहीं उतना थक जाएंगे। तो इसको मिक्सर में पीसेंगे, इसको सिलबट्टे पे पीसेंगे। तो चलिए इसको पीस लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस मूंगफली को दरदरा पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मेरा मूंगफली पिसा के तैयार हो गया और अब हम पीस लेंगे मसाला। सिलबट्टे पे ही पीसेंगे <laughs> क्योंकि अब मिक्सर में नहीं पीसेंगे। अब किट्टू के पापा बोलते हैं कि अब सिलबट्टे पे पीसो, थोड़ा मेहनत भी होगा और स्वाद भी बढ़ेगा। और हमको खुद पसंद है सिलबट्टे के मसाले का सब्जी और लोहे के कढ़ाई में बना हुआ। ये कॉम्बिनेशन जो है ना, सिलबट्टे का मसाला और लोहे की कढ़ाई, बहुत ही बढ़िया है। तो हम पीस लिए हैं मसाला और कढ़ाई चढ़ा लिए, मेरा तेल गरम हो गया है और उसमें पहले भून लेंगे हम मूंगफली जो पीसे हैं। थोड़ा सा ही तेल डालेंगे, ज़्यादा नहीं हम, क्योंकि ज़्यादा मसाला भी नहीं लिए हैं, ज़्यादा तेल भी नहीं, कम तेल मसाले में बना रहे हैं हम सब्जी, तो इसलिए थोड़ा सा ही तेल लिए हैं। और उसमें इस mungfli को डाल करके इसको भून लेंगे। तो अभी देखिए मूंगफली कुछ इस तरीके से है। अभी जब हम कढ़ाई में डालेंगे तो इस तरीके का दिखेगा, लेकिन जब ये पूरा अच्छे से प्रॉपर तरीके से भुना जाएगा तो इसका कुछ अलग ही हो जाएगा। तो ये देखिए अभी एक में एक लगा है, तो इसको आराम से धीमी आंच पे, मीडियम पे इसको भूनेंगे, तेज़ आंच पे नहीं भूनेंगे। तो इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि ये सुनहरा और अलग-अलग ना हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए अभी मेरा मूंगफली एकदम अच्छे से भुना चुका है और ये देखिए एकदम अलग-अलग हो गया है, भरभरा हो गया है, दाना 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 पूरा अलग हो गया है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे। ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है, सुनहरा कलर में हो गया है और ये बढ़िया से हो गया है। तो इसको अभी हम निकाल लेंगे। और इसको भूनते टाइम थोड़ा सा ही ऑयल डालिए, ये खुद ही अपना मतलब मूंगफली में ऑयल रहता है तो ये चिपकता नहीं है। शुरू शुरू में बस जब डालते हैं कढ़ाई में तब चिपकता है, फिर उसके बाद नहीं चिपकता। तो अभी ये देखिए हम निकाल लिए हैं, इसमें तेल डाल लिए हैं, थोड़ा सा ही तेल डाले हैं मसाला भूनने के लिए। तो अब इसके तड़के में डालेंगे, ये है तेज पत्ता। तेज पत्ता ऑप्शनल है, आप लोग डालिए नहीं डालिए, हम तो हर ग्रेवी के सब्जी में <laughs> जो भी मसाला वाला रहता है उसमें तेज पत्ता डाल ही देते हैं। और ये थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं। उसके बाद मेरा फेवरेट हींग थोड़ा सा डाले हैं। और उसके बाद अब ये गया प्याज, प्याज डाल दिए हैं। प्याज मीडियम साइज़ का दो प्याज हम ले लिए हैं क्योंकि मेरा सब्जी थोड़ा सा है, दो लोग हैं तो कितना ही खा खा के कितना खाएंगे, तो थोड़ा सा ही बना रहे हैं। और प्याज में नमक डाल देंगे तो ये अच्छे से भुना जाएगा, गल जाएगा जल्दी से। तो अभी प्याज को भून लेंगे, एकदम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस कलर चेंज होने तक भून लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मेरे प्याज का कलर चेंज हो चुका है एकदम अच्छे से। तो इसमें मसाला डाल देंगे। मसाला में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। और उसके बाद ये डाल दिए हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा सा लोहे के कढ़ाई में ज़्यादा लगता है क्योंकि ये लोहे के कढ़ाई में ना कैसा भी सब्जी बनाइए <laughs> काला ही दिखता है, लेकिन एकदम हमेशा जब बनाने लगिए ना तो काला नहीं दिखता, तब अच्छे से रहता है। और इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं, भून लेंगे इसको। तो मेरा मसाला भुना चुका है एकदम बढ़िया से। आ, क्या ही कहें कि तेल छोड़ने तक कितना तेल था जो बेचारा कितना छोड़ेगा, है ना, थोड़ा सा तो तेल था, तो उसी में मसाला हम भून लिए हैं।
और अब डाल देंगे मूंगफली जो हम भुने थे, उस मूंगफली को डाल करके अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। आ, इसको तो भुनने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि मेरा मूंगफली भी अच्छे से भुना चुका है और मसाला भी एकदम बढ़िया भुना चुका है। तो बस इसको बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे आ, मसाले में। तो अगर आप चाहें तो इसको सूखा भी खा सकते हैं, दाल चावल पे खाइए, रोटी पराठा से खाइए, पूड़ी से खाइए, चाहे जिससे खाइए। ये देखिए कितना अच्छा है ना। अगर आपको ऐसे ही खाना है तो बस इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही मसाले में पका करके बस बंद कर दीजिए। और अभी हमको तो ऐसे खाना नहीं है, हमको ग्रेवी बनाना है, क्योंकि हमको ग्रेवी वाला, हमको क्या इनको भी ग्रेवी पसंद है। और ये वाला सब्जी ना मेरे दोनों बच्चों को भी बहुत पसंद है, चावल से। ये चावल से ही बहुत बढ़िया लगता है, रोटी चावल चाहे जिससे खाइए बहुत ही बढ़िया है। अगर सूखा आपको खाना है सूखा खाइए, नहीं ग्रेवी खाना है ग्रेवी खाइए, दोनों ही सूरत में बहुत ही बढ़िया लगता है ये। तो अभी हमको थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए, आ, क्योंकि इनको भी <laughs> जैसा कि बताए इनको ग्रेवी रहता है तभी सब्जी पसंद आता है। तो देखिए अभी हम पानी डाल दिए हैं और इसको अच्छे से पानी डालने के बाद इसको अच्छे से अपने कलछुल से ही इसको अच्छे से मतलब फोड़ देंगे। ये जो एक में एक बंध जाता है मसाले में डालने पे, तो इसको फोड़ देंगे। और उसमें अब थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि प्याज में हम कम ही डाले थे और अभी हम ग्रेवी लगा चुके हैं, तो इसमें थोड़ा सा और डालेंगे और इसको अच्छे से ढक के पका लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मेरा सब्जी तैयार हो गया है। ये देखिए कितना ही प्यारा है, आ, बहुत ही बढ़िया, और खुशबू तो बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है, सच बता रहे हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आप लोगों को ये मेरा रेसिपी पसंद आता है तो प्लीज़ यार आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए और वीडियो को देखिए प्लीज़। तो ये देखिए मेरा थाली लग चुका है। तो अभी किट्टू के पापा बैठ चुके हैं आके मार्केट से, वो तो आ चुके हैं कब का, अब उनका थाली लगा के तैयार किए हैं, अब चल रहे हैं उनको देने खाना। तो आइए दिखाते हैं आप लोगों को मेरी थाली में आज है, ये देखिए रोटी है, चावल अभी नहीं बनाए हैं, उनको चावल अभी नहीं खाना था। तो ये है सब्जी, सब्जी देखिए कितना बढ़िया nimona बन के तैयार हुआ है मूंगफली का। और ये है मूली और टमाटर की चटनी सलाद। तो ये रही मेरी आज की थाली। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जो नए हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।